बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत ज़्यादा लाइट, बहुत ज़्यादा कंफर्टिंग moong dal की खिचड़ी आज हम लोग घर पे बना के तैयार करते हैं, जो कि कढ़ी के साथ खाई जाती है, लेकिन आप लोग इसको ऐसे भी खा सकते हो अचार दही के साथ, पापड़ के साथ। ये बहुत बहुत टेस्टी बनती है। चीज़ें क्या क्या ली है मैंने, आधा कप मैंने यहाँ पे चावल लिए हैं। मैंने बासमती कनी जो होती है ना वो लिए, क्योंकि मुझे ये ज़्यादा पसंद है। आप लोग आपके मन के हिसाब से कोई भी चावल ले सकते हो। और आधा कप छिलटे वाली moong dal. खिचड़ी बेसिकली इसी दाल की बनती है, लेकिन आप लोग कोई भी दाल ले सकते हो अपने मन के हिसाब से, लेकिन ज़्यादा करके मूंग की दाल की अच्छी लगती है। दो मिर्चें और एक अदरक का टुकड़ा, इसको हमने पेस्ट बना लेना है। मैं इमाम दस्ते में कूट लूँगा। एक चम्मच हमने ज़ीरा लिया है, आठ दस कड़ी पत्ते, हल्दी का पाउडर आधा छोटा चम्मच और नमक स्वाद के हिसाब से। बस इतनी ही चीज़ें चाहिए। और हाँ, खूब सारा देसी घी, ये तो जितना आपको चाहिए उतना आप लोग ले लीजिएगा। कढ़ाई में हमने दो चम्मच देसी घी के करीबन डाल दिया होगा। इसमें अभी हमने डाल देना है ज़ीरा। जीरे को अच्छे से तड़कने देंगे हम लोग। और बहुत कम चीज़ें, जैसे आपने देखा चार से पाँच चीज़ें, लेकिन इसका टेस्ट इतना बढ़िया होता है और इतनी कंफर्टिंग ये लगती है, मज़ा आ जाता है इसको खा के। जीरा तड़कने के बाद इसमें हमने डाल दिया हमारा कड़ी पत्ता, उसको अच्छे से भून लिया। इसके बाद हमने इसमें डाल दिया अदरक और हरी मिर्ची का पेस्ट जो हमने बना के रखा था। उसके साथ ही साथ उसको भून लेना है एक मिनट के लिए। और अब लो फ्लेम करके हमने इसको हल्दी और नमक डाल के भूनना है। अगर ये जल रहा है ना तो आप लोग इसमें पानी डाल दें आधा एक चम्मच के जैसा, तो ये जलना रुक जाएगा फिर। और उसके बाद बस हमने चावल और दाल की खिचड़ी जो होती है वो हमने धो के ही ली थी, भिगो के वगैरह मैंने नहीं रखी थी। तो आधा कप चावल थे, आधा कप दाल थी, दोनों चीज़ें मिला के एक कप थी, तो मैंने इसमें चार कप पानी डाल दिया। और अब ये सारा मिक्सचर मैं ट्रांसफ़र कर लूँगा कुकर में, क्योंकि कुकर में ना शूट करने में अच्छी नहीं आती है इतनी शूटिंग करने, क्योंकि कुकर ऐसा खड़ा है ना तो आप लोगों को अच्छे से चीज़ दिखनी चाहिए, इसलिए मैंने पहले कढ़ाई में बनाया और उसके बाद मैंने सारा मामला कुकर में ट्रांसफ़र कर लिया। ऊपर से आधा छोटा चम्मच घी डाल के इसकी तीन सीटियाँ लगा ली और आपकी moong dal की खिचड़ी तैयार है। आप लोग इसको डायरेक्टली कुकर में बनाइएगा, आप कढ़ाई में बना के फिर कुकर में मत डालिएगा। बस moong dal की खिचड़ी तैयार है, ऊपर से घी डाल के इसको सर्व कीजिएगा। बहुत मज़ा आता है इसको खाने में। और देखिए किस किस के मुंह में पानी आ रहा है, कमेंट करके बताइएगा। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और ऐसी चिपचिपी खिचड़ी मुझे खाने में बहुत अच्छी लगती है। कैसी लगी आज की रेसिपी कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताना। फिर मिलेंगे ऐसे एक रेसिपी के साथ। Bye bye.